हरे धनिया की चटनी खा खा कर हो गई हैं बोर, तो इसे ज़रूर बना लेना। बच्चों का टिफ़िन हो या फिर चाय के साथ, ये सबके साथ एकदम परफेक्ट जाता है। तो इस recipe को आप लोग ज़रूर बना लेना। पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी recipe कैसी लगी। तो चलिए इस हरे धनिया की स्पेशल recipe को बनाना शुरू करते हैं। इसे बच्चे हैं या बड़ों, सब बड़े चाव से खाते हैं, तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ले लेंगे हम हरा धनिया। मैंने ले लिया है सौ ग्राम, क्योंकि ये मार्केट में आजकल बहुत सस्ते में आ रहे हैं। सीज़न चला जाएगा तो बहुत महंगे में आते हैं, तो इसलिए इस recipe को आप लोग ज़रूर बना लेना, क्योंकि हर किसी को ये बहुत पसंद आता है। आप इसे सॉस के साथ खा सकते हैं या फिर इसे चटनी के साथ खा सकते हैं। तो मैंने इसको अच्छे से पहले धो लिया था, धोकर इसके सारे पानी निकाल दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, इसको एकदम पतला पतला सा इसे कट कर लेना है। आपको जितना पतला पतला सा कट कर सकते हैं उतने पतला पतला इसे कट कर लेना। सबसे पहले इसे अच्छे से धो देना, क्योंकि इसमें बहुत सारी गंदगी रहती है। तो इसे अच्छे से धोकर इसे हमें पतला पतला सा कट कर लेना है। तो मैंने तो कट कर लिया। अब चलिए दूसरा काम कर लेते हैं। तो मैंने चना दाल लगभग दो से तीन घंटे के लिए भिगो दिए थे। ये चना दाल नहीं है, चना था तो ये अंकुरित हो गया था। माँ क्या कि उसके सारे छिलके उतार दी तो ये चना दाल हो गया। अगर आप चना दाल इस्तेमाल कर लेना इसके जगह पर। तो ये मैंने दो से तीन घंटे के लिए भिगो कर रखा था, इसलिए ये अंकुरित दिख रहा है, जमा हुआ। उसके बाद हम ग्राइंडिंग जार लेंगे और जिस कप से हमने चना नाप कर फुलाया था उसी कप से हाफ कप पानी डालेंगे। उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए, पीस कर इस तरीके एकदम पेस्ट बना लेना है, एकदम पतला सा पेस्ट पेस्ट इसको तैयार करना है। उसके बाद इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ दो चम्मच प्याज, हरी मिर्च बारीक कटा हुआ दो चम्मच डाल देंगे, अदरक एक इंच इसमें कद्दूकस करके डाल देंगे। अगर आप खाते हैं अदरक तो डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। इसमें आधी छोटी चम्मच नमक, आधी एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो मत डालना। उसके बाद क्या क्या करना ना, जो हमने धनिया कट किया था उसको इसमें डालकर अच्छे से करेंगे मिक्स। उसके बाद तीन चम्मच इसमें डाल देंगे सूजी, जिसे रावा भी बोला जाता है। तो तीन चम्मच सूजी डाल देंगे। इसे बहुत ज़्यादा क्रिस्प बनता है। आप लोग इस recipe को ज़रूर ट्राई करना, बहुत पसंद आती है सबको। अब इसमें क्या करेंगे ना, जिस कप से हमने चना दाल नापा था उसी कप से हम क्या करेंगे, एक चौथाई कप और पानी डाल देंगे। अब अगर आप इसमें हाफ कप और पानी डाल देंगे तो कोई बात नहीं, इसमें कोई नहीं है कि गाढ़ा रहेगा या पतला रहेगा। तो इस तरीके का इसका बैटर तैयार कर लेना है। उसके बाद इसका थिकनेस देख लीजिए किस तरीके का रहेगा। इस तरीके का अगर थोड़ा पतला भी रहेगा तब भी चल जाएगा, कोई बात नहीं। तो इस तरीके इसका थिकनेस रहेगा। आप चलिए दूसरा काम कर लेते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, गैस पे चढ़ाएंगे कढ़ाई या फिर पैन। उसमें एक चम्मच तेल, आधी छोटी चम्मच इसमें डाल देंगे अजवाइन, क्योंकि पेट के लिए बहुत सही रहता है। उसके बाद जीरा आधी छोटी चम्मच, इसको ज़रा हल्का ब्राउन कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसे इसके जगह पर ना आप क्या करना, कड़ी पत्ते डाल देना अगर आपके पास हो तो। उसके बाद जो हमने धनिया पत्ता का बैटर तैयार किया था ना, उसको इसमें डालकर लगातार मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है।
तब तक के लिए पकाना है जब तक के लिए एकदम डो की तरह एक जगह पर सिमट के ना आ जाए, तब तक के लिए इसे पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पर, ताकि इसके में का जो हमने चना दाल पीसा है ना, वो बेसन तो हो गया तो वो थोड़ा अच्छे से पक जाए। तो इसे लगातार चलाते हुए हमें तब तक पकाना है जब तक ये एक जगह सिमट कर ना आ जाए। तो मैं आप लोगों को फिर से याद दिला दूँ, मेरी recipe कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए एकदम पक रहा है। तो ये देखिए जैसे जैसे पकता है वैसे वैसे जैसे कढ़ाई में चिपका था ना, वो सारे छूट रहे हैं। तो इस तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई करना। तो ये बन के ready हो गया, गैस को करेंगे बंद। अब चलिए दूसरा काम कर लेते हैं। तो एक प्लेट लेंगे या फिर आप कोई केक टिन ले लेना, उसमें थोड़े से ऑयल लगा देना। मेरा तो ऑयल थोड़ा ज़्यादा गिर गया है तो थोड़े से ऑयल लगाना। उसके बाद जो हमने बैटर बनाया था ना हरे धनिया का, तो इसमें डाल देना, अच्छे से चारों तरफ से फैला देना और स्पैचुला के मदद से इसे इक्वल कर देना, यानी बराबर कर देना ताकि देखने में अच्छे लगे। ये देखिए ये स्पैचुला से बराबर कर देना। अगर सिलिकॉन का अगर आपके पास स्पैचुला है इस तरीके का तो स्पैचुला से ही हो जाएगा। अगर नहीं है तो क्या करना ना, कटोरी के तलवे में थोड़ा सा तेल लगाकर इसको इक्वल कर लेना। तो इस तरीके से हम इसको इक्वल कर लेंगे और इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए। उसके बाद हम इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। क्या करेंगे, स्पैचुला की मदद से थोड़ा हल्का इसमें स्पैचुला घुमा देंगे ताकि आसानी से निकल जाए। वैसे तो इसमें तेल था तो आसानी से निकल जाएगा। तो ये देखिए बनकर ready हो गया और प्लेट में चिपका भी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसके पीसेस कट कर लेंगे। अगर आप जिस तरीके से पीसेस कट करना चाहें, मैं इसको थोड़ा ना चतुर्भुज आकार के कट करूँगी तो इसलिए थोड़ा इसको इक्वल कर रही हूँ। तो चारों तरफ से मैं काट कर इसका कॉर्नर हटा दूँगी, उसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो ये जो कॉर्नर हम काट कर हटा रहे हैं इसको हम बाद में फ्राई कर लेंगे। मैं तो ऐसे ही इसको साइड में कट करके हटा रही हूँ, मैं सिर्फ इसी को कट करके आपको दिखाऊंगी। तो इस तरीके से मैं इसको चतुर्भुज आकार के इस तरीके से कट कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको बाद में इसका प्रोसेस बताते हैं कि बाद में इसको क्या करना है। उसके बाद हमें इसको आपको जिस मर्जी में शेप में कट करना है, जिस शेप में कट कर लेना है। तो ये कट होके ready हो गया है। अब चलिए अब हम दूसरा काम कर लेते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट बन के ready हुआ है धनिया पत्ता का ये recipe बहुत ही टेस्टी लगती है। अब गैस पर क्या करेंगे, अगर आप फ्राई करना चाहें तो फ्राई कर सकते हैं। मैं तो हल्का इसे सेकूंगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा तेल में नहीं बनाना है इसको। तो थोड़ा सा ऑयल डालेंगे पैन में या फिर तवे पर। जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसके बाद हम एक एक करके इसमें डाल देंगे। उसके बाद इसको हमें इसको थोड़ा थोड़ा हल्का ब्राउन आ जाए उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। तो मीडियम टू लो फ्लेम पर जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसके बाद medium to low low flame पर इसे हमें हल्का ब्राउन कर लेना है। तो हल्का इसे लगभग हम इसे इंतज़ार करेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। जैसे ही हल्का ब्राउन हो जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको उलट पुलट करके उलट पुलट करके हमें चारों तरफ से इसे सेक लेना है ताकि ये हल्का क्रिस्प हो जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रिस्प बनती है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना। और मेरी recipe पसंद आ जाए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि हरा धनिया है आजकल सीज़न का, ख़त्म भी होने वाला है सीज़न, तो इसे ज़रूर बनाकर खा लेना। बाद में ये ना हो कि पछतावा रहे कि मैंने उस recipe को बनाकर खाया नहीं। तो ये देखिए चारों तरफ से क्रिस्प हो गया है। अब क्या करेंगे, ये थोड़े थोड़े इसको खड़ा करके भी इस तरीके से खड़ा करके कॉर्नर भी इसका थोड़ा क्रिस्प कर लेंगे। तो इस तरीके से, क्योंकि हम अगर पूरा फ्राई करते हैं ना इसके तेल में, तो हमें इस तरीके से इसको खड़ा करके सेकने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन ये तवे पर है इसलिए इसको थोड़ा खड़ा करके इस तरीके से सेक लेंगे ताकि इसके नीचे का किनारा भी अच्छी तरीके से सेक जाए। ये देखिए सेक कर ready हो गया। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए मैं इसे प्लेट में निकाल कर दिखाती हूँ। मैं आप लोगों को फिर से याद दिला दूँ, प्लीज़ मेरी recipe कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए कितना क्रिस्पी और सॉफ्ट बन के ready हुआ है। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से इतना सॉफ्ट बना है ना, इतना सॉफ्ट, आप लोग इसे एक बार खाओगे तो बार बार इसको बनाना चाहोगे। तो इस recipe को आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मेरी recipe पसंद आ जाए तो please like share and subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को ऑल पर जाकर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो इस recipe को, हरा धनिया की recipe को एंजॉय कीजिए चाय के साथ या फिर चटनी के साथ। ये तो ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आप इसे चाय के साथ या फिर चटनी के साथ खाओ खाओगे ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आपके घर पे अगर गेस्ट आए ना तो चाय के साथ कुछ ना हो तो इस recipe को ज़रूर बना लेना, बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो चाय के साथ खाइए, एंजॉय कीजिए फैमिली के साथ। और वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।